इतनी सारी परेशानी हो गई क्योंकि पट्टियाँ वगैरह सब करवाई, बहुत तकलीफ देखी, पर आखिरकार लास्ट में उनकी मेहनत काम आई कि पापा को बहुत सपोर्ट किया। पापा
देखा है जब मेरी शादी का वक्त था तो चारों तरफ खुशी का माहौल था, पर जिस समय उनके पैरों की ओर नज़र हमारी जाती थी तो एक मन में एक दुख सा होता था कि जब हम इतने खुश हैं और उनके पैरों में जूते तक नहीं हैं।
घणो दर्द लागतो पग बळता धके में वसब <laughs> था कोई कि भाई वसब कोई पग बळे।
हम्म।
दोस्तों, अभी आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर जो आपको तस्वीरें नजर आ रही हैं, इन तस्वीरों को देखकर आप समझ गए होंगे कि ये परिवार किसका है। दरअसल ये परिवार राजस्थान के पचपदरा के विधायक मदन प्रजापत का है। मदन प्रजापत जो कांग्रेस से विधायक हैं, उनमें आपको इनके माता-पिता, इनकी पत्नी और उनके बेटा-बेटी नजर आ रहे हैं। मदन प्रजापत आज पूरे देश भर में चर्चाओं में है, क्योंकि मदन प्रजापत ने अपने क्षेत्र बालोतरा को जिला बनाने के लिए जूते पहनने तक छोड़ दिए थे और हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उनको सौगात देते हुए बालोतरा को जिला बनाने की घोषणा की है। बालोतरा ही नहीं बल्कि राजस्थान के 19 नए ऐसे जगह है जिनको जिला बनाने की घोषणा की है, लेकिन देश भर में और प्रदेश भर में चर्चा सिर्फ बालोतरा को जिला बनाने की हो रही है और कहीं ना कहीं मदन प्रजापत के जो परिवार के लोग हैं वो भी इस बात से खुश नजर आ रहे हैं। अब जरा सुनिए कि उनकी बेटी, उनके बेटे और उनकी मां ने बालोतरा जिला बनने पर क्या कहा है।
खुशी होती है, पर ना जिस टाइम जिस टाइम पापा को बिना चप्पलों के देखती थी बहुत तकलीफ होती थी क्योंकि उनके पैर में हमें इतनी सारी परेशानी हो गई क्योंकि पट्टियाँ वगैरह सब करवाई, बहुत तकलीफ देखी, पर आखिरकार लास्ट में उनकी मेहनत काम आई, रंग लाया और देशवासियों और और राजस्थान के सभी नागरिकों को धन्यवाद क्योंकि पापा को बहुत सपोर्ट किया, पापा को बहुत सपोर्ट किया और गहलोत सरकार को भी बहुत बहुत धन्यवाद। सवाल किया कि पापा जी कैसे हो, बधाई है, तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई, आपने भी हमारा बहुत साथ दिया। और मैंने बोला कब घर पे आ रहे हो, तो क्या बोला बहुत जल्द आप सबसे मिलेंगे और खुशी जाहिर करेंगे।
बेटा री जूत पूरी हुई है, भगवान की दी है ऊपर वाले बीजो गहलोत साहब की दी है।
हम्म। कितनी खुशी हो रही?
मैं तो बहुत खुशी है पूरे परिवार ने।
अच्छा।
हाँ, हमारो पूरो परिवार है उन्होंने बहुत खुशी है। गहलोत साहब बात पूरी रखी है, पूरी खुशी है।
तो एक साल बिना चप्पल जूता तो घरे सुबह शाम आवता उन टाइम थाने कहीं दर्द कोन लागतो?
हाँ। मैं तो घणो दर्द लागतो पग बळता धके में वसब <laughs> था कोई कि भाई वसब कोई पग बळे।
हम्म। हम्म।
घणी तकलीफ तो घणी हुई पण तकलीफ पूरी हुई, वादो पूरो कीधो गहलोत साहब, उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद उन्होंने।
अच्छा। हम्म। हाँ, एक बेटा होने के नाते विधायक साहब के संघर्ष को क्या कहोगे?
साहब संघर्ष, ये संघर्ष तारीफ के काबिल हैं, क्योंकि मुझे एक और गर्व होता है कि मैं उनकी संतान हूँ और इनकी इस मेरे नज़रों में मतलब ये एक बेटे के नाम बहुत बहुत खुशी की बात है। साहब, सबसे पहले जिन्होंने ये घोषणा की है, माननीय मुख्यमंत्री सीएम साहब, जिन्होंने ये आपके माध्यम से मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जो इन्होंने बालोतरा की 40 साल पुरानी जो लंबित मांग थी, जो लोग कई बातें करते थे कि चप्पल उतारने से अगर ज़िला बन जाता तो आगे भी और सब यूज किए हैं जो मैं आपके माध्यम से नहीं कहना चाहता, पर जो आज पैदल चलने की बदौलत आज संघर्ष के उस सल्यूट है मैं करता हूँ कि जो आज बालोतरा जिला उनकी मेहनत के बदौलत बना है, तो बालोतरा वासियों के लिए भी बहुत बड़ा खुशी का पल है। चारों तरफ जश्न का माहौल है कि आज बालोतरा जो चालीस साल पुरानी मांग थी जो पूरी हो गई है।
आप एक बेटा होने के नाते पिता के दर्द को भी देखा होगा, सर्दी गर्मी।
बेशक देखा है, जब मेरी शादी का वक्त था तो चारों तरफ खुशी का माहौल था, पर जिस समय उनके पैरों की ओर नज़र हमारी जाती थी तो एक मन में एक दुख सा होता था कि जब हम इतने खुश हैं और उनके पैरों में जूते तक नहीं हैं, तो एक मन में एक बड़ा सा संकोच टाइप बना रहता था। पर आज बालोतरा जिला बना है, सीएम साहब को बहुत बहुत धन्यवाद है जो उन्होंने ये मांग पूरी की है, तो अब सब सही है।
ओके।